हेलो गाईज, वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल प्रैक्टिस अड़्डाबाई रिशी तो चलिए हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं आज 17 अगस्त है और हम लोग दे हिंदु नीज पर पढ़ेंगे आज हम किस आइटिकल को पढ़ेंगे कस्मीरी पंदित सौट डेड़ बाई मिलिटेंट्स कस्मीरी पंदित को मारा गया बाई मिलिटेंट्स लडाकू के द्वारा अज हम लोग यही आइटिकल पढ़ेंगे तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं कस्मीरी पंदित सौट डेड़ बाई मिलिटेंट्स कस्मीरी पंदितों को मारा गया जान से मारा गया बाई मिलिटेंट्स लडाकू के द्वारा गुनमेन ओपेंड फायर गुनमेन में फुली फायर में ऑन टू इन एपल ओचर्ड जिसमें से दो इपल ओचर्ड इन एपल ओचर्ड सेप के बगीचे में कम्यूनिटी समुदाय फोरम इस्योज समुदाय के मंच ने इस्योज जारी किया कॉल टू लिव छोड़ने के लिए महाउस दस्तान से मिन्स वो लोग अपल के ओचर्ड में थे सेप के बगीचे में थे जहां पर वो फायरिंग हुई पीगर के नीचे देखिए वाइफ आप सुनील कुमार मौर्ण्स वाइफ सुनील कुमार की पत्नी विलाब कर रहे हैं इन चोटी पोरा में एरिया में चोटी पोरा के छेत्र में एरिया में आप सोपियन सोपियन का on Tuesday मंगलवार को करते हैं मिलिटेंट्स को मारा गया लडाकूओं के द्वारा और घायल हुए अनादर मेंबर दूसरे सदर्श आप दर कम्यूनिटी सदर्श के इन ओचर्ड बगीचे में इन साउथ कस्मीर के सोपियन के on Tuesday मंगलवार को Once एक बार फिर अगेन पुना सेंडिंग सौक वेव्ज एक अचंबा करने वाली लहर एमॉंग बीच में दा मेंबर स्दस्टों के अब दा मैनोर टिया अड़िए के में अववाईली घाटी में ओवाईली घाटी में बेश्डाधारित था पंडित गुरूप सेड़ पंडित के गुरूप ने कहा कि दाइक अटायर कम्यूटी संपूर संबाय नाव फेल अंशेप इन कस्मीर संपूर्ण संदय जो है या फिल कर रहा है मसूस कर रहा है अंसे असुरचित इन कस्मीर कस्मीर में अन आइडेंटिफाइड मिलिटेंट्स जो भी पहचाना नहीं गया लडाकूं के द्वारा जो अर मतलब की जिने अंप पहचान नहीं सकते वैसे लडाकूं थे फाइड एरिया चोटीपोरा के एरिया में आप्सोपियन के दपुलिस सेड पुलिस ने कहा सुनील कुमार हुआ सौट डेर सुनील कुमार हुआ सौट जिनने मारा गया आइड फ्रॉम एक प्लोज रेंज एक नस्दीक से डाइड ऑन दे स्पॉट जो स्पॉट पर ही उसी अस्तान पर तुरंद मर गये हो अधर पर्शन दूसरे ब्यक्ति ने पितांवरनाथ्पंडित संटेंड इंजरी जिनकी ठीक से इंजरी हुई एंड वा सिप्टेड और सिप्ट किया गया दा ओरु मी होस्पिटल इन स्रिनगर स्रिनगर के आर्मी होस्पिटल में दा गंडिशन यह स स्टेबल इस्तिर है दपुलिस सेड़ पुलिस ने कहां इन इस्टेट आप सॉक इन इस्टेट आप सॉक एक अचंभित करने वाली कंडिशन्स में अवस्था में दफेमिली मेंबर्स घर के सदर्श आर फाइंडिंग खोज रहे हैं पा रहे हैं इट हार्ड टू रिकॉंसाइ इसी सुलक करने में बहुत ही कठिनाई के साथ वाट है जकड जो कोड़ भी घटित हुआ दे डिमांडे उन्होंने डिमांड किया जस्टिस नियाए का आइस दे विक्टिम स्पीडितों के प्रति बॉड़ी वाज हैंडे ओवर टू दिम बॉड़ी उन्हें सौंप दी गई इस साल जो दूसरी बार है कस्मीरी पंडितों पर मिलिटन्स के द्वारा टाइक किया जा चुका है इन अप्रैल में अपंडित सौप कीपर एक पंडित जो सौप कीपर दुपांदार थे सोनु कुमार वास सौट जिने मारा गया इन इस सौप उनके दुकान पर और लेफ्ट इंजर्ड और उन्हें छ इन आउट एरिया इंक्रीज सिक्योर्टी सिक्योर्टी सुरच्छा बढ़ाने के उद्द्रेश्ट इन आवर एरिया हमारे एरिया हमारे चेत्र में देटिन डथिंग उन्होंने कुछ नहीं किया दे आर रिस्पॉंसिबल फॉर दीज वे रिस्पांसिबल हैं वो दे चुके हैं लगातार हो रहे हमलों पर और मेंबर सदस्चों के आप दा माइन वाटी कम्मुनिटी अलव संक्यक के समुझाय के लोग इस साल विथा पंडित इंपलाई एक पंडित कर्मचारी के साथ राहूल भाट एंड स्कूल टीचर फ्राम जम्मू से रजनी बाला ब प्राइम मिनिस्टर के लिए प्राइम मिनिस्टर के दवरान वहां पर उनकी रिकूर्टी हुई है बाइकॉट जो बैस्कृत हो चुके हैं आप इसे ऑफिसेज में इन द वैली घाटी में डिस्पाइट के बावजूद दियर पोस्टिंग अपने पोस्टिंग के गए और जबकि उनकी नियुक्ति जो है वो रिटन एंड रिहाइबिलिटेशन पैकेज के ताथ उस यूनियन टेरिटरी एरिया में की गई थी नाव अब फ्रेस्ट वेव आप अटायक्स अपियर्स एक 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 फ्रेस्ट लहर जो है अटायक समला करती है अपियर्स तू है विए लॉंच्ट अगेंस्ट नॉन लोकल वर्कर जो नॉन लोकल वर्ट्सकर्स के बीच लॉंच्ट किया गया एंड मेंबर्स सदेश्चों के एंड मैनॉर्टी कमिटी जो अलप संके समदा कि इन कस्मीर बाई मिलिटरेन लडाकों को द्वारा कस्मीर में तू ग्रेनेड तक जो ग्रेनेड अटाइक्स किया गये थे वर कैरेड आउट जो चलाये गये थे और पंडितो पर इस वी की स्थब्था इन बुद्घम और पुल्वामा एरिया अपकस्मीर पुल्वामा एईरिया कस्मीर में करन कुमार शिंग वाज-इंजड बाई अ ग्रेनेड के घैल क गश्ट को मारा गया। यह बढ़ता हुआ जो भय है। इमांग बीच में पंडितों के इस पलपेबल, पलपेबल में सोता है असपर्ष करने लायक है। दकस्मेरी पंडित संघर्ष समिती और ओर्गनाजेशन और ओर्गनाजेशन और कस्मेरी पंडितों को लिविंग इन वैले घांटी में है। The KPSS request, KPSS ने request किया all the कस्मेरी पंडितों से टूलिव छोड़ने के लिए the कस्मेरी वैले कस्मेरी घांटी को वित अथौरिटी, अथौरिटी के साथ deadly attack, आप कस्मेरी पंडित इन दकस्मेरी वैले। The terrorists, आतंकवादी, have made it clear, अपना उदेश्ट बना चुके हैं, असपस रूप से they are going to kill all the कस्मेरी पंडितों को कस्मेरी घांटी में। KPSS chairman says, Sanjay Tiku said, he said, उन्होंने कहा कि it was ironic that की local overground workers, जो local overground workers हैं, वो भी militant के साथ मिल चुके हैं to kill the year neighbors, अपने पडोसी को मारने के लिए। Meanwhile, जब कि Jammu and Kashmir यल जी मनोज सिंगा, Jammu and Kashmir के lieutenant governor मनोज सिंगा ने who visited जो विजिट किये, वहाँ पर पहुंचे the injured घायलों के in the hospital hospital में said, उन्होंने का, I am pained, मैं बहुत दुखी हूं beyond words, अपने सब्दों से परे on despicable terror attacks, on civilians in sopian civilians में, जो despicable terror attacks हुए हैं, हमले हुए हैं in sopian The attack deserved strongest condemnation for everyone, यह जो attack किया गया है, वो बहुत ही strongest मजबूत निंदा को प्रत्यक से बहुत ही मजबूत निंदा किया गया है आइच पर आईविटनेस, आखो देखा हाल, एक कैटेगराइज टेरिस्ट अप आल बॉर्डर आडी वनी फ्रॉम दे शोपियाज को टुपुरा वाज बिहाइंड अटैक के पीछे था, दे सेकेंड वाज एन ओवर ग्राउंड वर्कर्स, एडिशनल डिरेक्टर जनरल जीपी ने हिंदू को बताया, तो पूरा न्यूस इस पर डिपेंड थर्डियर की जो कस्मीरी पंडितों पर फिर से हमला सुरू हो गया, एक सौट्डेड हो गया है वहाँ पर, तो फिर से ये मैटर वहाँ पर उठ गया है, कस्मीरी पंडितों के खिलाब जो है, उनको मार रहें रोडोड करके, तो यही है, यही निउस इसने, 31 मिनिस्टर्स, 31 मिनिस्टर्स inducted into नितिष लेड बिहार कैबिनेट, 31 मिनिस्टर्स सौमी लोगे, इंड़क्टेड इंट्व नितिष के बिहार कैबिनेट में, many of them have criminal background कई सारे लोग criminal background से हैं बिजेबी ने ऐसा कहा बिहार चीफ मिनिस्टर निटीश कुमार भी दिप्ट्री सीम ते जश्वी आदो H.A.S. चीफ जीतन राम माजी और रजेडी लीडर रावडी देवी और स्वीरिंग सपत लेते हुए in the ministers in Patna on Tuesday the Nitish Kumar lead Bihar cabinet on Tuesday expanding with the induction of 31st Minister Nitish Kumar अग्रणी Bihar cabinet में on Tuesday Mangalvar को expanded विस्तार किये with the induction सामिल करते हुए 31st ministers को 21 मंत्रियों को शिष्टी फ्राम राश्टी जन्तादल जो 16 राश्टी जन्तादल से हैं 11 फ्राम जन्तादल उनिटीट से हैं दो लोग कांग्रेस से हैं, बन फ्राम दे हिंदुस्तान आवामी मोर्चा और एक हिंदुस्तानी आवामी मोर्चा से हैं और एक स्वतन्त रहें। देवर अइन्मिनिस्टेटर्स उन्हें प्रशासित किया गया था दाओध सपतका और फापिस के बाई गवर्नर फागु चौहान के द्वारा इसमें ज्यादा तर ज्यडियो मिनिस्टर्स इंक्लोडिंग सामिल हुए विजेंद्रियादो, असोग चौधरी, संजय जाँ, विजे कुमार चौधरी, श्रवन कुमार, सुनिल कुमार, जामा खान एंड मदन सानी अप्ट प्रीविएस नेशनल देमोक्रिंटिक अलायांस गोर्मेंट वाज वर रिटेंड जो पुनर सामिल के गये था 7 आरजडी लेजिस्टेटर्च आरजज़ी लेजिस्ट्रेटर्स विदान मंडल के 5 जेडी के स्काशलिक अंऑ मुसलिम समुदाय के हैं और जिसमें से तीन महिला आए हैं बीजेपी ने इसकी कड़ी निंदा की या जोरदार प्रहार किया कैबिनेट पर सेइंग कहते हुए कि इसमें समाजिक समीकरण का अभाव है और इसमें से कई सारे अमलेज जो है वो क्रेमिनल बैक्राउंड के हैं हैं और 10 अगस्त 10 अगस्त 10 अगस्त को कहा गया मिस्टर कुमार तुक होद मिस्टर उबार सपत लिया ऐस दचीप मिनिस्टर क्रूप में विति जस्टी यादो के साथ आए दचिफ्टी मिनिस्टर कि आज हम लोगों ने दहिंदू निस्पेपर बहुत इच्छी तरीके से पढ़ा और इसमें दो निष्ट का हम लोगों ने हाइलाइट के एक मेरी पंडितों का और निदी इसकुमार के कैबिनेट का आप लोगों ने देखा तो अगर मेरे निस्पेपर पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब माई चैनल माई चैनल नेम प्रेक्टिस अड़ाबाई रिशी नमस्कार